प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे I Ko इ kab padhte hai। I Ko इ kab padhte hai। देखिए और समझते हैं। यदि किसी शब्द में आई प्रारंभ में हो तब आई का उच्चारण ई किया जाता है, और यदि दो व्यंजनों के बीच में आई हो तो भी आई का उच्चारण ई किया जाता है। एक बार फिर से, यदि किसी शब्द में आई प्रारंभ में हो एवं दो व्यंजनों के बीच में आई हो तो भी आई का उच्चारण ई किया जाता है। देखिए, अगर आई प्रारंभ में होगा वहाँ पर आई का उच्चारण ई किया जाएगा। जैसे कि यहाँ पर लिखा है इज, यहाँ पर लिखा है इज। ठीक उसी प्रकार आई प्रारंभ में है तो यहाँ पर लिखा है इफ। ठीक उसी प्रकार यहाँ दो व्यंजनों के बीच में आई है तो आई का उच्चारण ई किया जाएगा, आई का उच्चारण ई किया जाएगा। तब के को क पढ़ेंगे, I Ko इ पढ़ेंगे, तब की और डी को ड पढ़ा जाएगा, तब इसका संपूर्ण उच्चारण किड होता है। ठीक उसी प्रकार दो व्यंजनों के बीच में आई है तो आई का उच्चारण ई किया जाएगा, तब हम इसे पढ़ेंगे पी। एन को नौ पढ़ा जाएगा, के को क पढ़ा जाएगा, इसका संपूर्ण उच्चारण पिंक होता है। अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, यदि किसी शब्द में आई प्रारंभ में हो एवं दो व्यंजनों के बीच में आई हो तो ऐसी स्थिति में I Ko इ पढ़ते हैं। जैसे आपके सामने था इज और इफ और दो व्यंजनों के बीच में आई था, तब हम इसे पढ़ रहे थे किड। ठीक उसी प्रकार इसे हम पढ़ रहे थे पिंक। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.